प्रेंट्स जेशियाराम आप सबी लोगों का स्वागत है एसा एस देवास पर आज हम पढ़ेंगे कोल्ड वर ठीक किसके बारे में पढ़ेंगे कि कॉर्ड और अपनें है महत्एपूण टॉपिक है और जब भी वर्ल्ड पॉलिटिक की बात होती है तो सबसे पहले महत्पूण टॉपिक आता पहलो को इसका Cold War के बारे में कुशा आता है तो आज हम डिसकस करेंगे Cold War क्या है Cold War क्यूं हुआ था किन किन कंट्रीस के बीच में हुआ था इसरे बहुत सारे प्रस्तन है जिनके उत्तर हमाज जुड़ने के को सिस करेंगे तो देखिए cold war जैसा कि आप देख पा रहे हैं हमारी front page पे ठीक है cold war का जो time period है वो आप देख लिए cold war 1945 से start होता है 1991 तर 1991 के बाद में cold war past हो गया past क्यों हो गया कि cold war हमेशा के लिए over हो गया ठीक है तो cold war क्यों start हुआ था और 1945 में ही क्यों start हुआ था 1945 में ऐसा क्या हुआ था जिसकी वैसे cold war start हुआ और सबसे महत्र पूर्ण है cold war होता क्या है क्योंकि cold और war दोनों ही एक दुसरे के opposite word है cold का मतलब होता है relax, shant, ठंडा बैठना, war का मतलब होता है लड़ाई जगडा ठीक है तो दोनों connect होकर एक नया word बनाते है cold war तो उसका मतलब क्या निकलता है वो भी हम समझेंगे तो cold war का सबसे पहले हम overview देख लेते हैं अगर आप overview पड़ेंगे यह Indian politics का 12th class की books लिया गया है ठीक है यही topic आपको graduation में भी मिलेगा यही आपको PG में भी मिलेगा यही आपको UPSC और PSC में भी मिलेगा तो cold war जो है same topic है ठीक अलग-अलग books में आपको अलग-अलग तरीके से मिलेगा तो यहां पर overview दिया गया है और यू का मतलब आप समझते हैं जब कोईसी movie स्टार्ट होती है तो कभी-कभी क्या है कुछ movie में introduction दिया जाता है इसे लगान movie अगर आपने देखी हो तो background में क्या-क्या पढ़ेंगे वो हमको cold war के माध्यम से पता चल जाया क्योंकि जो पहला चेप्टर है वो cold war है दुसा है end of bipolarity तो जो अगर इस साल के हम cbsc के board के syllabus की बात करें तो end of bipolarity आ रहा है cold war नहीं आ रहा है ठीक है तो कुछ बच्चे यह भी देखके अच्रज में पढ़ जाएंगे यार सर की cold war क्यों पढ़ा रहे है end of bipolarity क्यों नहीं पढ़ा रहे है तो end of bipolarity आपको तब समझ में आएगा जब आप cold war पढ़ेंगे और यह पूरी इस ही में सबसे ज्यादा Indian quality और उसके बाद में world quality से अगर कोई पुछा जाता है तो cold war से पुछा जाता है ठीक है तो यह जो पूरी book है वो किस पर टिकी हुई है वो टिकी हुई है cold war ठीक है अब cold war क्या है नाम क्या है नाम और cold war का क्या connection है नाम इंडिया में क्यों आया थ है यह सब आपको answer कहां मिलेंगे cold war में मिलेंगे ठीक है तो बगर समय कमाय है हम आते हैं मेन मुद्धे पर सबसे पहले हमको पढ़ना है cold war है क्या उसके बाद हम बाकी की चीज़े समझ पाएंगे तो यहां पर और यह आपको समझ में आहीं गया होगा cold war हम क्यों पढ़ रह है भाई साब अगर आप जीवन में सपना देख रहे हैं पटवारी बनने का पुलीज बनने का या पती बनने का क्योंकि आजकल पती भी वही बन पाता है जिसके पास job या government job होती है तब जाकर इंसान पती बन पाता है औरना कुमारा ही रह जाता है तो अगर आप जीवन में कुछ भी बनना चाहते हैं तो आपको ये topic पता होना चाहिए तो Cuban Missile Crisis बहुती महतपुन है बहुती आएंपी है ठीक है अगर आप UPC-PAC के paper उठा कर देखेंगे तो आपको Cuban Missile Crisis के एक दो प्रस्थनों देखने को मिल जाएंगे तो ये क्या है ये घटना घटी दी 1961 में ठीक कजाकिस्तान तुरकिस्तान ये सब एक टाइम पर ग्रूप हुआ करता था और ग्रूप को कहते थे USSR but there were 15 countries and they made a group and that group was known as USSR ठीक है उसका full form क्या ये भी पुचाया सकता है Union of Soviet Socialist Republic ठीक है were worried that the United States of America अब दूसरा ग्रूप ठीक है United States of America को हमें country कहते हैं पर अगर आपको ध्यान ह तो ये coming together federation है coming together का मतलब क्या होता है जब बहुत सारी states आपस में आकर एक country बनाती तो coming together बोलते है coming together holding together दोनों ही आप पढ़ चुके होंगा अगर नहीं पढ़ा है तो आएक बार और आप देख लिजेगा कि coming together का मतलब होता है जब छोटी-छोटी states अपने आपको strong बनाकर पास में आकर एक country बनाती तो coming together कहा जाता है holding together का मतलब होता है जब एक बहुत बड़ी country होती है उसको अलग-अलग units में divide कर देते हैं ताकि सही तरीके से law and order maintain किया जा सके है उसे holding together कहा जाता है इंडिया is a best example of holding together USA is a best example of coming together तो इनका टशन किस से था USA से था क्यों क्योंकि इ small island nation of the coast of the United States United States के पास में छोटा सा देश है क्यूबा ठीक आप पूरी कहां नहीं समझेगा तो आपको समझ में आएगा देखे 1945 यह याद रखेगा पहले तो आप एक याद करे रहे यार एक तो यह पेन है ना 1914 to 1980 और दूसरा जो एर है वो है 1939 to 1945 ठीक है यह दोनों ही टाइम पिरेड आप यहाद रखे है क्यों क्योंकि इन दोनों टाइम पे क्या हुआ था World War हुआ था व्ल्ड वर फर्स्ट कव वा था? 1914 से 1918 तक इंसर्ट दा न्यू स्लाइड ठीक आगया हम इसको ब्लेंक पेच्पे समझते हैं ज्यादा अच्छा रहेगा आप लोगों के लिए ठीक है अब पूरा सीन समझेगा 1914 to 1918 क्यों इंपोर्टेंट है? क्योंकि इस समय फर्स्ट वर्ड वार हुआ था ठीक है? 1939 से 1945 तक क्या हुआ था? Second World War हुआ था ठीक ये दोनों याद रखेगा आप क्योंकि ये बहुत महत्पूर्ण है competitive exam में पूछा जाता है फर्स्ट वर्ड वर्ड वर्क कप लड़ा गया था? 1914 से लेकर 1918 के बीच में सेकंड वर्ड वर्क लड़ा गया था? 1939 से लेकर 1945 तक बिल्कुल सही सुना आपने पहला जो वर्ड वर है चार साल चला था दूसरा जो वर्ड वर्ड चला था वो कितने साल चला था? 6 साल चला था कौन-कौन से कंट्रिस के बीच में लड़ा गया है हम आगे पड़ेंगे ठीक है? फिर भी अगर आप मोटा-मोटा आकडा निकाले तो एक तरफ ब्रिटेन, फ्रांस, यूएसेस आर और यूएसे था दूसरा जो ग्रूप था वो था जर्मनी का, इटली का और जापान का, ठीक है? पूरा लिखने की बजाए में बोलना ज्यादा पसंद करूँगा, आप इसको रिकॉर्ड मोट में भी देख सकते हैं, आप लिख भी सकते हैं, ठीक है? वीडियो को पोस करके भी आप देख सकते हैं, एक ग्रूप हुआ कौन सा? ब्रिटेन, फ्रांस, एक ग्रूप को क्या कहा गया? एक्सिस कहा गया, ये दुख ग्रूप थे, 1945 में Second World War end हो गया, USA ने जापान के हिरोशीमा और नागासाकी के उपर दो बॉम गिरा है, एक का नाम था लिटिल बोई, एक का नाम था फेट में, बॉम के नाम भी याद रखिएगा, इस लेक्सर् इसलिए इनका इहां पर जिक्रिक किया जा रहा है, ठीक है, तो पहला बॉम जो है, 6 अगस्त को हिरोशीमा पर गिराया गया, दूसरा बॉम 9 अगस्त को नागासाकी पर गिराया गया, दोनों का इयर क्या था? 1945, पहला जो बॉम था उसका नाम था लिटिल बोई, क्या नाम चोटा था, जापान को डराने के लिए अमेरिका ने बॉम गिराया, कहां पर गिराया, हिरोशीमा पर, उस समय हिरोशीमा आज की टोक्यो से धाई गुना बड़ा था, आज दुनिया का सबसे बड़ा शेहर कौन सा है, टोक्यो, कितनी आवादी है, पोने 3 करोड के आसपास ह अब उस समय शेहर धाई गुना बड़ा था, तो आप समझ सकते कितना बड़ा शेहर था, तो जापान एक आखरी कंट्री थी, जो 2nd World War में आखरी तक हार नहीं मान रहा था, जर्मनी पहले ही सरेंडर कर चुका था, हिटलर ने सुसाइड कर लिया था, ठीके, इटली भी बह हो चुका था, जापान युद्ध को आगे खीचा जा रहा था, और अमेरिका चाहता था कि वर्ल्ड वर खत्म हो जाए, जापान के उपर डराने के लिए बॉम गिराया है, हाला कि बॉम की जरूरत नहीं थी पर डराने के लिए गिराया गया, ठीके, तीन दीन बाद जब ज रजबूरन surrender करना पड़ा जैसी जापानने surrender करा Second World wart हो गया, ऑब Second World War खत्म हो干 उबात महें तक traject drink के बर ही country's के बारे में हम पढ़ेंगे अभी हम जो पहला topic पढ़ रहे थे उसमें भी हमने USSR और USA के बारे में ही पढ़ा ठीक है अब बच्चे सबस्यादा confused यहां पर इसलिए होते हैं कि यह जब second world war चल रहा था first world war के time पे भी दोनों country's एक ही side से थी आखिर ऐसा क्या वा 1945 के बात में कि USSR और USA दोनों rivals हो गए एक दूसरे के दुस्मन बन गए ठीक है तो वहीं हम समझने के कोसिस करेंगे और इन दोनों के बीच में जो टशन था जो विवाद था जो माहोल साया अही डों गिराए गहे किसके दौरए गिराए गये युए से i W 문 ने बनाई ते क्या नहीं बॉब बनाये गे ज़रम निके दौरा घर्मनी एंडम बं मना यूअ कर पाया क्योंकि जिसके दौरा बना अय था वो साइंटिस्स बचकर अपने जान बचा कर कहां भाग कर आ गया था अमेरिका आ गया था क्योंकि जर्मनी में आपने 10th क्लास में पढ़ा हो तो जो भी वहां पर यहुदी लोग थे जिपसी लोग थे उनको मारा जा रहा था तो उनी में से एक जो साइंटिस्ट था जू करें ठीक कौन था वह महांसक्त जिसने एक अमेरिका के सामने कि अमेरिका तब तक नहीं गिराएगा जब तक उसके उपर या कोई दूसा देश इस्तमाल नहीं करता अमेरिका ने उस समय वादा कर लिया पर बात में वादे से मुकर गया और उस समय की मतलब सब बड़ी इतर सकते हैं पाकिस्तान हमें रोज कड़ा राता है मोदी जी भी रोज के मज़े लेते हैं हमारे पास भी एटम भॉम है जान हमारी घबराती है ठीक है पेसा खर्च करता वक्त हमारे दिमाग में आता है कि भावशी के लिए बचाएं और बात में टीवी पर खबर देखते हैं में फिर पता जलता है फ्यूचरी खत्रे में है क्या पता किस दिन रात में सुतली बम फोटने के जगा एटम बम फोड़ जाए और हम एक दिल मांगे मोर की जगा है कुछ भी हो सकता है चले पॉइंट टू पॉइंट पाते हम ठीक है यहां पर क्यूबा मिसल क्रासेस था क् एक तरव यूएसे एक तरव यूएसेसर था तो यूएसे के पास में क्यूबा है क्यूबा एक कम्यूनिस्ट कंट्री है जहां पर कम्यूनिस्ट गवर्मेंट चलती है और कम्यूनिस्ट गवर्मेंट कहां चलती थी यूएसेसर में उस टाइम पे तो यूएसेसर की मदद स क्यूबा में गवर्मेंट बनाई गई थी उसके प्रेसिदेंट फिदेल कास्त्रो थे तो फिदेल कास्त्रों की अच्छी बॉंडिंग थी किसके साथ USSR के उसी समय USA को डर था क्योंकि जो क्यूबा है वहाँ पर मिसाइल जो मिसाइल तो आप समझती होंगे रॉक्टी तरह वर्ल्ड मेप हो तो नहीं हो तो आप है ना अपने स्क्रीन पर भी खोल सकते हैं ठीक यह आगया देखिए यह है यह मेक्सिको और आपको यहीं कहीं क्यूबा देखने को मिल जाएगा ठीक है अगर USSR देखेंगे इस मेप में आपको बिल्कुल दूर दूर तक नहीं कि दी कि अगर USSR यहां पर मिसाइल स्टॉल करेगा तो USA क्यूबा पर अटेक कर देगा पूरी दुनिया खत्रे में पूरी दुनिया टेंशन में क्योंकि डर इस बात का था कि USSR पीछे हटेगा नहीं अपनी मिसाइल स्टॉल करेगा और USA बदला लेने के लिए किसके उपर हमल करेगा USA के उपर और पूरी दुनिया पहले से अल्रेडी दो ग्रूप में बटी भी थी ठीके एक तरब नेटो थे एक तरब वर्सा वाले थे कभी वर्ड वर हो सकता है और वर्ड वर तीसरा जो वर्ड वर है वो बिसली किसके थुरू लड़ा जाना था एटम वंके और पीछे नहीं हटा तो क्या होगा USA क्यूबा पर हमला कर देगा हलाक यहसा कुछ हुआ नहीं आखिर में USSR की तरब से ही थोड़ा सा पीछे हटा गया उन्होंने डिसाइड किया कि यह भी छोड़ देते हैं मिसाहिल बात में स्टॉल कर देंगे जब USSR कुछ कदम पीछे हट गय मिसाइल स्टॉल करना चाते थे उसमें निकिता खुष्चेव जो थे वो USSR के प्रसिडेंट थे लास्ट में काफी लोगों ने उन लोगों से रिक्वेस्ट करी कि वो पीछे हट जाए तो पीछे हट गया और USSR ने हमेसा के लिए अपना प्लान त्याग दिया तो ऐसी बहुत में सोते वक्त ऐसा लग रहा था कि सुबह साय दिनीन खुले क्यों क्यों क्योंकि उस समय USSR was powerful country and USSR also दोनों ही देश एक दुसरे को नीचा दिखाने के चक्कर में थे दोनों ही एक दुसरे को अपने राइवल्स के लूप में ले रहे थे और इस बात का पूरा यकीन था कि कभ अभी भी अगर हुआ तो दुनिया क्या हो जाएगी दुनिया हो जाएगी खत्म ठीक है यहां तक समझ में आ गया होगा आपको चलिए हम आगे बढ़ते हैं अगले टॉपिक पर अब हम आते हैं में टॉपिक पर हम पोल्ड वर समझने कोशिस करेंगे क्यूबा मिसाइल क्राइसिस समझने के बाद में और व्यू समझने के बाद में हमें क्या समझना जरूरी है हमें समझना जरूरी है कि यह पूरी कहानी स्टार्ट कहां से होती है ठीक है तो नाइंटीन ठीक है अमेरिका सोल्जर्स राजिंग दा यूएस फ्लेग ड्यूरिंग दा बैटल ओफ आयो जीमा एक लास्ट जहां पर युद्ध लड़ा जा रहा था वहां पर दो कंट्रीज की आर्मी बची हुई थी एक तरफ यूएस एक तरफ यूएस ठीक है बागी सारी कंट्रीज म यूएस एस आर और एक है यूएस यह कब की न्यूज है 1945 के 1945 में क्या हुआ सेकेंड वर्ड ओवर एंड हो गया बागी सारी जो कंट्रीज है वो खत्म हो चुकी थी सिर्फ दो ही कंट्रीज बची एक यूएस एस एस अब दोनों ही साथ में लड़ रही थी दोनों ही पावरफुल कंट्रीज थी दोनों ही चाती थी कि दुनिया में उनका दबदबा हो क्योंकि 1945 से पहले दुनिया में किसका दबदबा था ब्रिटेन का 75% जो एरिया था वो किसके कंट्रोल में था ब्रिटेन के और ब्रिटेन से ये एरिया क इनारे लग गए अब इस बात का फाइदा उठाना चाहता था USA और USSR तो दोनों थे तो मित्र पर दोनों यह चाहते थे दुनिया को दिखाना कि दोनों ही पाउर्फुल कंट्री हैं ठीक एक तरव USA ने एटम बंब गिराया जापान में जैसा कि मैंने अभी आपको पताया और दिखा दिया कि हम सब जो लड़ेगा उसके उपर हम एटम बंब गिरा देंगे दूसरे तरव USSR जिसके पास दुनिया के सबसे बड़ी आर्मी थी एडवांस हतियार थे सबसे बड़ी एकोनॉमी थी और जिसको कह सकते ना आयरं पॉलिसी लेकर चलते थे वो भी पीछे अट की तो यह और यूँ था कोल्ड वोर का हमारे पहले लेक्चर में जिसमें हमने पड़ा कि कोल्ड वोर कैसे जनेरेट हुआ कौन कौन से कंट्रीज के बीच में जनेरेट हुआ अगला जो हमारा लेक्चर रहेगा उसमें हम पढ़ेंगे वाट इस कोल्ड वोर एंड वाट वर the causes of Cold War and what were the effect of Cold War. Thank you.